Hi guys, welcome to my YouTube channel Lifi Education. Lifi Education के इस वीडियो में हम करेंगे जुलाई मंथ के फर्स्ट वीक के बेस्ट 75 क्वेश्चंस। तो शुरू करते हैं वीडियो। किसे लंबे समय से परोपकारी कार्यों के लिए बैट 2020 मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर है बियॉन्स, ऑप्शन ए। मानव के भलाई के लिए एक और पुरस्कार होता है जिसे बोलते हैं डैनी काय ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड, जो कि हाल ही में प्रियंका चोपड़ा को मिला है। मारिया गोमेज, जिन्होंने अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, किस खेल से जुड़े हैं? ये फुटबॉल के खिलाड़ी हैं जो कि जर्मनी के हैं। जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन। किस राज्य ने मुनस्यारी में भारत का पहला लाइकन पार्क विकसित किया है? ये राज्य है उत्तराखंड। यहाँ जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी है। अगर आपको लग रहा है कि मैं आंसर जल्दी बता रहा हूँ तो आप वीडियो रोक कर उसका आंसर दे सकते हैं। अगर मैं ज़्यादा पोस्ट दूंगा तो वीडियो की लेंथ काफ़ी बड़ी हो जाएगी। भारत ने किस देश के साथ 600 मेगावाट के खोलो गच्छू पन बिजली परियोजना संयुक्त उद्यम के निर्माण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? इसमें दोनों देशों का 50-50% खर्चा आएगा। ये देश है भूटान। गीता नागभूषण, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस लिए प्रसिद्ध थी? ये एक लेखक थी और ये कन्नड़ भाषा में लिखा करती थी। भारत सरकार ने कितने चीनी मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है? अब ये तो आप लोगों को शायद पता ही होगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये वायरल हुई थी न्यूज़। इसमें 59 ऐप्स को बैन किया गया है, जिसमें टिकटॉक भी शामिल है। अब ये तो हुआ नॉर्मल सा क्वेश्चन। अब पूछा जाएगा कि ये किस सेक्शन के तहत इसको बैन किया गया है, तो इसका आंसर है section 69 A of information technology act. इसके तहत इसे बैन किया गया है। हर साल किस दिन संसदवाद का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? भारत ने संसद किस देश से लिया है? ये देश है ब्रिटेन और इसको मनाया जाता है 30 जून को। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी। नितिन गडकरी ने राजस्थान और किस राज्य के बीच 280 किलोमीटर लंबे चंबल एक्सप्रेसवे के विकास के लिए घोषणा की है? चंबल एक रिवर का नाम है जो कि राजस्थान और मध्य प्रदेश में बहती है। तो ये जो एक्सप्रेसवे बनेगा ये कोटा को मध्य प्रदेश से जोड़ेगा। इसमें मध्य प्रदेश के तीन मुख्य शहर हैं जो हैं शिवपुरी, भिंड और मुरैना। इन्हें कोटा से इस एक्सप्रेसवे के जरिए जोड़ा जाएगा। विश्व बैंक ने स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता और शासन में सुधार के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। इसमें कितने राज्य को दी गई है ये मंजूरी? ये मंजूरी मिली है 6 राज्यों को और इस स्कीम का नाम है स्टार्स। और ये राज्य हैं हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान।
केंद्र सरकार ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का बजट चार गुना बढ़ा दिया है? ये यूनियन टेरिटरी है लद्दाख। लद्दाख में एक शहर है लेह, यहाँ पे वर्ल्ड योगा डे का मेन इवेंट आयोजित हुआ था। किस राज्य ने हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान शुरू किया है? यहाँ बच्चों को घर में ही स्कूल वाला एटमॉस्फेयर मिलेगा और ये शुरू किया है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और अभी प्रभार मिला है गवर्नर का आनंदीबेन को। किस बैंक की साझेदारी में स्विगी ने अपना digital wallet Swiggy money launch किया है? अब मतलब स्विगी का भी एक वॉलेट होगा और ये उसने लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक की हेल्प से। तो इसका आंसर है आईसीआईसीआई बैंक। किस राज्य ने स्किल कनेक्ट फॉरम मंच शुरू किया है, जो एक ऐसा पोर्टल है जो नौकरी चाहने वालों को आम लोगों से जोड़ता है? ये पोर्टल नौकरी डॉट कॉम की तरह ही है और ये शुरू किया है कर्नाटक की सरकार ने। कोविड नाइन्टीन रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक किस शहर में लॉन्च किया जाएगा? जैसे ब्लड बैंक होता है वैसे ही प्लाज्मा बैंक है। मतलब जो ऑलरेडी कोरोना पॉजिटिव थे और ठीक हो चुके हैं उनका प्लाज्मा लेके अब पेशेंट को दिया जाएगा ताकि उनमें भी इम्यूनिटी डेवलप हो सके और ये बैंक बनाया जाएगा नई दिल्ली में। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए। गुडनी जॉनसन को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है? इन्हें आइसलैंड के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है। आइसलैंड की कैपिटल है रेकियाविक, ग्रीस की कैपिटल है एथेंस, स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड और मैक्सिको की कैपिटल है मैक्सिको सिटी। प्रथम प्रोफेसर पीसी महालनोबिस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? पीसी महालनोबिस का बर्थडे आता है 29 जून को और इस दिन नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे भी मनाया जाता है। तो इससे सम्मानित किया गया है चक्रवर्ती रंगराजन को। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। किस बैंक ने भारत के एमएसएमई क्षेत्र के लिए 750 मिलियन डॉलर की आपातकालीन प्रतिक्रिया निधि को मंजूरी दी है? ये बैंक है वर्ल्ड बैंक और इसके प्रेसिडेंट हैं डेविड मालपस और एमडी और सीईओ हैं Anshula Kant. Indian Oil Corp ने एलपीजी आयात करने के लिए टर्मिनल स्थापित करने के लिए बेमेस्को एलपीजी के साथ एक समान संयुक्त उद्यम बनाने पर सहमति व्यक्त की है। तो ये किस देश के साथ करी है? तो ये करा है बांग्लादेश के साथ। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए।
आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार आठ कोर इंफ्रास्ट्रक्चर उद्योगों का उत्पादन मई में लॉकडाउन के कारण कितने परसेंट कम हो गया? इसमें आठ कोर उद्योगों में जो हैं, जैसे कोयला विभाग हो गया, सीमेंट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ये सब इन आठ उद्योगों में आते हैं, आठ कोर उद्योगों में। तो इसमें गिरावट जो रिकॉर्ड की गई है वह है twenty three point four percent की। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। किस आईआईटी ने प्रोग्रामिंग और तारीख विज्ञान में दुनिया का पहला ऑनलाइन डिग्री बीएससी और डिप्लोमा पाठ्यक्रम शुरू किया है? ये शुरू किया है आईआईटी मद्रास ने। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी। किस राज्य ने एमएसएमई और कपड़ा उद्योगों के लिए ऑनलाइन नगद सहायता पहल शुरू की है? ये पहल शुरू की है गुजरात की सरकार ने। यहाँ और एक योजना चलती है जो है आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना। इसमें एक लाख रुपए तक का लोन आसानी से मिल जाता है। सूक्ष्म खाद्य उद्यमों योजना के प्रधानमंत्री औपचारीकरण के तहत सूक्ष्म उद्यमों को कितने परसेंट सब्सिडी मिलेगी दस लाख रुपए की छत के साथ परियोजना लागत पर? तो इसमें पैंतीस परसेंट तक की सब्सिडी मिलेगी। इसका आंसर है ऑप्शन डी। किस आईआईटी ने चेस्ट एक्सरे इमेज से कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित गहन शिक्षण उपकरण विकसित किया है? मतलब इसमें आप चेस्ट के एक्सरे लेकर ही पता कर सकते हैं कि पर्सन को कोविड नाइन्टीन है या नहीं। ये डेवलप किया है आईआईटी गांधीनगर ने, जो गुजरात में स्थित है। किस बैंक ने पूरे भारत में किसानों के लिए ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है? इस ऐप की मदद से मौसम की जानकारी किसानों को पहले से मिल जाएगी, फसलों की उनको कितनी कीमत मिलेगी ये भी इस ऐप के माध्यम से उन्हें पता चल जाएगा और इस तरीके की और भी जानकारी इस ऐप के माध्यम से उन्हें पता चल जाएगी। तो ये बनाया है एचडीएफसी बैंक ने। इसका आंसर है ऑप्शन ए। पाकिस्तानी सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल कौन बनी है? इनसे पहले कभी कोई महिला लेफ्टिनेंट जनरल पाकिस्तानी सेना में नहीं बनी और ये हैं Nighat Johar. Option D is the right answer. Shashank Manohar ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में कदम रखा है। इसमें अंतरिम अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये हैं इमरान ख्वाजा, ये सिंगापुर के निवासी हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। केरल सरकार ने कोरोना वायरस की वजह से नौकरी गंवाने वाले एक्सपर्ट की मदद करने के लिए कौन सी परियोजना शुरू करने का फैसला किया है? मतलब जो लोग फॉरेन में थे और नौकरी कोरोना के चक्कर में उनकी चली गई है, अब वो केरल में आ चुके हैं, तो उनके लिए अब ये योजना केरल सरकार ने लाई है। इस योजना का नाम है ड्रीम केरल। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है।
संयुक्त राष्ट्र और अन्य राष्ट्रीय संगठन जिनेवा के लिए भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जिनेवा के लिए जिन्हें नियुक्त किया गया है वो है इंद्रमणि पांडे। और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के लिए अगर पूछा जाए तो उनका नाम है टी एस तिरुमूर्ति और इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। विजडम द्वारा 21वीं सदी के भारत के सबसे मूल्यवान खिलाड़ी एमवीपी के रूप में किसे नामित किया गया है? अगर इसमें पूरे वर्ल्ड का पूछा जाए तो उसका आंसर होगा मुतैया मुरलीधरन, जो कि श्रीलंका के स्लो गेंदबाज हैं। और अब ये इधर पे भारत का पूछा गया है तो इसका आंसर होगा Ravindra Jadeja. Indian Oil Corporation IOC के नए अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, श्रीकांत माधव वैद्य। पहले संजीव सिंह थे। फिच रेटिंग ने 2021 और 22 के राजकोषीय घाटा के लिए भारत के विकास का अनुमान 9.5 परसेंट से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? मतलब 1 अप्रैल 2021 से 1 अप्रैल 2022 तक जो ग्रोथ रेट बताया था फिच ने, तो अब इसे कम कर दिया है, तो ये कर दिया है 8 परसेंट। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी। महान हास्य कलाकार कार्ल रेनेर, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश से थे? वह थे यूनाइटेड स्टेट्स से। केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड मतलब सेंसर बोर्ड के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हैं रविंद्र भाकर। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। एडवर्ड फिलिप ने किस देश के प्रधानमंत्री के पद से अपना इस्तीफा दिया है? इस देश में राष्ट्रपति को ज़्यादा पावर होती है और इस देश के राष्ट्रपति हैं एमेनुअल मैक्रॉन। अब आप समझ ही चुके होंगे मैं किस देश की बात कर रहा हूँ। ये देश है फ्रांस। किस आईआईटी संस्थान ने एक कक्षा से घर शिक्षण सेटअप मोबाइल मास्टर जी विकसित किया है? इसके तहत जो टीचर होते हैं वो घर बैठ के अपना लेक्चर रिकॉर्ड कर सकते हैं और स्टूडेंट्स तक पहुंचा सकते हैं। तो ये डेवलप किया है आईआईटी कानपुर ने। तो option D is the right answer. उन भारतीय अमेरिकी व्यक्तियों का नाम बताइए जिन्हें कार्नेगी निगम द्वारा 2020 के महान प्रवासियों के साथ सम्मानित किया गया है। तो ये हैं सिद्धार्थ मुखर्जी और राज चेट्टी। तो option A and B both are correct. Upa Rokamlova, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य के पूर्व विधानसभा अध्यक्ष थे? मतलब उस राज्य की विधानसभा के स्पीकर रह चुके हैं। ये राज्य है मिजोरम, इसकी कैपिटल है ऐजवाल। सरोज खान, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे किस लिए प्रसिद्ध थी? वह एक कोरियोग्राफर थी। तो option B is the right answer. इन्हें तीन नेशनल अवार्ड भी मिले हैं। विश्व खेल पत्रकार दिवस विश्व स्तर पर किस तिथि को मनाया जाता है?
ये मनाया जाता है दो जुलाई को। अच्छा, आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है कि दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन हैं? आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताएँ। केंद्रीय गृह मंत्रालय एमएचए ने सशस्त्र बल विशेष शक्ति अधिनियम A F S P A nineteen fifty eight को छः महीने के लिए बढ़ा दिया है। किस राज्य के लिए? मतलब यहाँ पे बोला गया है कि छः महीने और यहाँ सिक्योरिटी देनी चाहिए। ये राज्य है नागालैंड। यहाँ की कैपिटल है कोहिमा और यहाँ एक इंतंकी नेशनल पार्क भी स्थित है। Future of higher education nine mega trends पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसके लेखक हैं V Pattabhiram. Central marine fisheries research institute C M F R I के अनुसार किस राज्य ने शीर्ष स्थान पर कब्जा किया है 2019 के वार्षिक मछली उत्पादन में? ये राज्य है तमिलनाडु और गुजरात दूसरे स्थान पर रहा। पिछले साल गुजरात ने इसको टॉप किया था। निम्नलिखित में से किसने एक्सेलरेट विज्ञान नामक एक नई योजना शुरू की है, मतलब विज्ञान को बढ़ावा देने के लिए? तो ये योजना शुरू की है सर्ब ने, एस ई आर बी ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अब इसका फुल फॉर्म क्या है? Science and engineering research board. किस बैंक ने म्यूचुअल फंड सुविधा के खिलाफ इंस्टा ऋण की शुरुआत की है? ये बैंक है आईसीआईसीआई बैंक। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। कोरोना संक्रमित सामग्री के लिए इंदौर नगर निगम ने कौन से रंग का डस्टबिन पेश किया है? इंदौर मध्य प्रदेश में स्थित है और देश का ऐसा शहर है जो कंटिन्यूसली स्वच्छता सर्वेक्षण में टॉप करा है। तो ये यहाँ पे येलो डस्टबिन इनने रखी है। किस राज्य सरकार ने जूनियर वकीलों को वित्तीय कठिनाइयों को मात देने के लिए दो साल तक तीन हज़ार रुपये के मंथली स्टाइपेंड देने की घोषणा की है? ये राज्य है तमिलनाडु। किस राज्य सरकार ने इस साल देवघर में आयोजित होने वाले विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेले को कोरोना वायरस के चलते स्थगित करने का फैसला किया है? देवघर झारखंड में स्थित है, तो इसका आंसर होगा झारखंड। यहाँ पे कुछ और भी योजना चल रही है, जैसे बिरसा हरित ग्राम योजना चल रही है यहाँ, नीलम्बर पीताम्बर जल समृद्धि योजना भी चल रही है यहाँ, और झारखंड की कैपिटल है रांची, जहाँ के एम एस धोनी भी हैं। एवर्टन वीक, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित हैं? ये एक क्रिकेटर थे और काफ़ी अच्छे क्रिकेटर थे और ये वेस्ट इंडीज़ के लिए खेलते थे। उत्तर प्रदेश ने किस राष्ट्रीय उद्यान में हाल ही में बहुत दुर्लभ रेड कोरल कुकरी सांप देखा गया था? ये देखा गया था दुधवा नेशनल पार्क में। अब इसे टाइगर रिजर्व भी बना दिया गया है।
AICTE और CSIR के साथ केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने ड्रग डिस्कवरी प्रक्रिया का समर्थन करने के लिए किस हैकेथॉन को लॉन्च किया है? इस हैकेथॉन का नाम ही ड्रग डिस्कवरी है। तो answer C is the right answer. और मानव संसाधन विकास मंत्रालय के मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है हरिद्वार। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार भारत विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में दुनिया में किस स्थान पर है? तो इसमें भारत पाँचवें स्थान पर है। पहले स्थान पर है चाइना, दूसरे में जापान, तीसरे में स्विट्ज़रलैंड, चौथे में रशिया और पाँचवें में Bharat. Indian Council of Medical Research ICMR पहले made in India corona virus vaccine launch करने की योजना बना रहा है, जिसका नाम है कोवैक्सीन। ये कब लॉन्च की जाएगी? ये वैक्सीन बनाई है भारत बायोटेक ने और इसे लॉन्च किया जाएगा 15 अगस्त को। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए। चार धाम यात्रा बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और किसके साथ मिलकर पूरी होती है? गंगोत्री से रिवर गंगा निकलती है और जो चौथा धाम है वो है यमुनोत्री, जहाँ से यमुना नदी निकलती है। सुखबीर सिंह संधू, जिनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, किस संगठन के अध्यक्ष हैं? ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। किस राज्य सरकार ने भूमिहीन किसानों को कृषि ऋण प्रदान करने के लिए बालाराम योजना शुरू की है? ये योजना शुरू की है उड़ीसा की सरकार ने। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। केंद्र सरकार ने आत्मनिर्भर कार्यक्रम के तहत 4000 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं ताकि फूड पार्क के बुनियादी ढांचे में सुधार हो सके। ये किस राज्य के लिए किया गया है? किसी भी एक फूड पार्क को बनाने में 1000 करोड़ रुपए का खर्चा आता है और यहाँ अब चार फूड पार्क बनाए जाएंगे। तो ये करा जाएगा कर्नाटक में। तो इसका आंसर है option C. All India Radio AIR ने अपना पहला समाचार पत्रिका कार्यक्रम किस भाषा में प्रसारित किया है? इस कार्यक्रम का नाम ही संस्कृत साप्ताहिक है। तो इसे शुरू किया है संस्कृत भाषा में। तो इसका आंसर होगा option D. Bridge to India की भारत रिन्यूएबल एनर्जी के सीईओ सर्वे की रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत को रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी का केवल कितना गीगावाट की जोड़ने की उम्मीद है अगले पाँच वर्षों में? मतलब अगले पाँच वर्षों में कितना गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी को जोड़ा जाएगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, साठ गीगावाट। कौन सा देश कोयला परमाणु ऊर्जा को चरणबद्ध करने वाली पहली बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? मतलब अब यहाँ पर कोयला और परमाणु ऊर्जा से बिजली नहीं बनाई जाएगी। ये देश है जर्मनी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए।
किस लघु वित्त बैंक ने वीडियो केवाईसी के माध्यम से खाता खोलना की सुविधा शुरू की है? और ये सुविधा शुरू की है अभी इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। और अब अगर आप कोई भी स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलना चाहते हैं तो मात्र आपको 200 करोड़ रुपए की ज़रूरत उसमें पड़ेगी। इरडाई ने किसकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की है जिसने सड़क के ठेके के लिए श्योरिटी बॉन्ड की जांच की है? तो इसके अध्यक्ष हैं जी श्रीनिवासन। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। बैडमिंटन से संन्यास की घोषणा करने वाले लिन डैन ने कितने ओलंपिक खिताब जीते हैं? लिन डैन चाइना के खिलाड़ी थे और इन्होंने दो ओलंपिक खिताब जीते हैं। तो इसका आंसर होगा बी। फोबोस किस ग्रह का निकटतम और सबसे बड़ा चंद्रमा है? फोबोस की तस्वीर इसरो ने ली थी और ये मंगल ग्रह का सबसे बड़ा चंद्रमा है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उस भारतीय लड़की का नाम बताइए जिसे 2020 के डायना पुरस्कार के लिए उसके रिसाइकलर ऐप के लिए चुना गया है। ये हैं फ्रेया ठकराल। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। Cellular operators association of India के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है option A, S P Kochhar. Railway के अनुसार देश में निजी ट्रेन परिचालन कब से शुरू होगा? रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं वी के यादव और ये परिचालन शुरू होगा अप्रैल 2023 से। तो ये था फर्स्ट वीक का करंट अफेयर और मैं बहुत ही जल्दी स्टैटिक जीके की सीरीज़ भी लाने वाला हूँ, जो कि एसएससी और रेलवे एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। Thank you.